This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes only. Trading in any form involves risk. So before everything you do, analyze your financials and then decide. We are not responsible for your any kind of losses. 18 plus only. यह चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। इस चैनल द्वारा प्रदान किए जाने वाले सभी विषय केवल शैक्षिक उद्देश्य के लिए है। Trading करने के लिए आपकी उम्र कम से कम 18 वर्ष से ऊपर होनी चाहिए। किसी भी रूप में व्यापार में जोखिम शामिल है, इसलिए आप जो कुछ भी करते हैं उससे पहले अपने वित्तीय विश्लेषण का विश्लेषण करें और फिर तय करें। हम किसी भी तरह से नुकसान के लिए जिम्मेदार नहीं है।
Hey hello everybody, welcome back again with a new video. मैं Arvind Singh एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं हम सबके यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Technical Avi. दोस्तों आज हम क्या करने वाले, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे और आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी बहुत ज्यादा कि fibonacci को किस तरीके से इंप्लीमेंट कर सकते हैं, कैसे सिग्नल्स ले सकते हैं, किस तरीके से लाइन, ब्रश और ट्रेंड को ड्रॉ कर सकते हैं। बहुत सारी रिक्वेस्ट थी यार, और ऐसा हो ही नहीं सकता कि इस चैनल पे आपने कोई रिक्वेस्ट करी हो और वो कंप्लीट ना हुई हो। तो डेफिनेटली आज हम आ गए हैं आपके सामने ट्रेडिंग व्यू का इंटरफेस लेके और चीजें डिस्कस करने। तो चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यार चलिए शुरू करते हैं एकदम शुरुआत से। fibonacci क्या है, क्यों जरूरत पड़ती है हमें Trading के अंदर। यार बचपन में हमने जरूर पढ़ा होगा, कॉलेज में पढ़ा है, स्कूल में पढ़ा है, मतलब fibonacci के बारे में, fibonacci नंबर्स के बारे में पढ़ा है और fibonacci को ड्रॉ कैसे करते हैं। तो चलिए एक बार फिर से नजर डालते हैं कि fibonacci है क्या। Fibonacci is a popular form of technical analysis used by trader in order to predict future potential prices in the financial market. यार मतलब बहुत ही सिंपल है, fibonacci यूज की जाती है Technical analysis के लिए, फाइनेंशियल मार्केट में फ्यूचर पोटेंशियल प्राइस को प्रिडिक्ट करने के लिए। और आज हम ऐसा ही कुछ करने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, ट्रेडिंग व्यू की जो वेबसाइट है वो ओपन करनी है, ठीक है। ट्रेडिंग व्यू आप डायरेक्टली गूगल पे सर्च कर सकते हैं, आप जा सकते हैं, रजिस्टर करना कोई कंपलसरी नहीं है यार। यहाँ पे भी आप वैसा ही चार्ट देखेंगे जैसा आप नॉर्मली आपके ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के साथ देखते हैं, चाहे फिक्स टाइम हो, चाहे फॉरेक्स हो, चाहे स्टॉक मार्केट हो, वैसा ही चार्ट आपको यहां पे देखने को मिलेगा। बट यहां पे आपको बहुत ज्यादा एडिशनल टूल्स मिल जाते हैं जिसकी मदद से आप ट्रेंड को ड्रॉ कर सकते हैं, प्रिडिक्ट कर सकते हैं, रेंज देख सकते हैं और प्राइस के बेसिस पे हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं फ्यूचर मार्केट को। चलिए ठीक है, अब यहां पे आप देखेंगे कि यूरो यूएस डॉलर्स यानी यूरो यूएसडी मैंने सेलेक्ट किया हुआ है ट्रेडिंग व्यू प्लेटफॉर्म के ऊपर, और ये ग्राफ कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं।
ठीक है। इसके बाद अगर आप देखेंगे नीचे पेंसिल का निशान है, अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने काफी ज्यादा ऑप्शन आ जाते हैं। ट्रेंड लाइन के आ जाते हैं, fibonacci के आ जाते हैं। यहां पे आपको एफ आई बी ये बटन देख रहे हैं आप, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आपको क्लिक करना है आपके सामने ये देखेंगे ग्राफ के ऊपर कुछ इस तरीके का आ जाएगा डॉट। उस डॉट को पकड़ के आपको एक्सटेंड करना है और एक्सटेंड थोड़ा ज्यादा कर लेना। अब ये इसका फायदा क्या है मैं आपको बता देता हूं। ये ना डिवाइड कर देता है प्राइस के बेसिस पे जो करंट सिनेरियो है चार्ट का। देखिए थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है, बट अगर आप, अ, समझने की कोशिश करेंगे तो उतना हार्ड नहीं है जितना आप, आप अगर पूरी वीडियो देखेंगे आपको समझ आएगा, और कितना इंपॉर्टेंट है ये भी आपको समझ आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं zero, zero point two six, zero point three eight two, ये सारे प्राइस है। अब अगर आप वापस से आप पेंसिल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे नीचे चलेंगे, नीचे आपके पास ऑप्शंस आ जाते हैं पाथ का। पाथ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको अब एक पाथ ड्रॉ करना पड़ेगा। कैसे ड्रॉ करना है देखेंगे, यहाँ पे मैं ड्रॉ करके आपको दिखा देता हूं, आपको समझ आएगा। इस तरीके से आपको जो पाथ है वो ड्रॉ करना है और बहुत ही सिंपल है। पाथ को ड्रॉ करने के लिए आपको लोअर लो और हायर हाई कैंडल तक जाना है और एक पाथ ड्रॉ कर देना है। अब आगे का फ्यूचर पाथ आप किस तरीके से प्रेडिक्ट करेंगे देखेंगे। जैसे ही हमारी लाइन जीरो को टच करके जाती है और अब हमें अपवर्ड ट्रेंड दिख रहा है तो मैंने पाथ अपवर्ड डायरेक्शन के लिए प्रिडिक्ट किया है। आप देख सकते हैं मेरा जो एरो है वो फ्यूचर प्रिडिक्ट मैंने किया है अपवर्ड डायरेक्शन के लिए। क्यों? क्योंकि यहां पे आप देखेंगे कि जीरो यानी कि one point zero two zero seven nine से ऊपर जा रहा है, यानी कि इसको हिट करके ऊपर जा रहा है और मुझे ग्रीन कलर की कैंडल्स दिख रही हैं। ऐसे केस में मैं ऊपर की डायरेक्शन में जो है इसको प्रिडिक्ट कर रहा हूं और कहां तक प्रिडिक्ट कर रहा हूं, मात्र यहां तक 1.02172 की रेंज तक, इससे ज्यादा मैं नहीं जा रहा हूं। ठीक है, तो अभी आप खुद देखिए, थोड़ा सा पॉज लेते हैं इसको और आप खुद देखिए कि किस तरीके से जो ट्रेंड है वो फॉलो करता है। तो जैसा कि आपने देखा पूरा का पूरा एग्जैक्ट जहां पे मैंने एरो लगाया था वहां तक मार्केट गया और उसके बाद एक रेड कलर की कैंडल आप क्लियरली देख सकते हैं। मैंने जहां तक प्रिडिक्ट किया था, मैंने प्रिडिक्ट किया था प्राइस रेंज 1.02172 तक और उसके बाद मार्केट डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपको जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहां से अब आपको क्या है ना, एक नया जो पाथ है वो, अ, ड्रॉ करना पड़ेगा। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप पाथ ड्रॉ करने के लिए जो टूल है वो किसका यूज करते हैं। आप ट्रेंड लाइन का यूज कर सकते हो, आप ब्रश का यूज कर सकते हो सिंपली, और अगर आप चाहो तो आप पाथ का यूज कर सकते हो जैसा कि आपने पहले बनाया। लेकिन यहां पे मेरे हिसाब से ट्रेंड लाइन जो है वो एफिशिएंट रहेगी यूज करने के लिए, क्योंकि वो बेटर होगा। मैं आपको दिखा देता हूं किस तरीके से हम इसे यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें वेट करना है इसको जीरो के लाइन को हिट करने का। जैसे ही वो जीरो के लाइन को टच करता है हम जाते हैं पेंसिल पे और हम क्लिक करेंगे ट्रेंड लाइन पे, या मैं कहूं हम जा सकते हैं ब्रश के लिए फॉर एग्जाम्पल, ताकि हम कोशिश कर सकते हैं ब्रश से। अगर आप चाहें तो ब्रश पे क्लिक करके अब देखेंगे यहाँ पे एक डॉट आ जाएगा। इस डॉट को फिर मैं क्या करूंगा, ऐसे ऊपर की तरफ लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करूंगा। इसको मैं ऐसा भी बोल सकता हूं कि मैं जैसे हम करते थे ना भाई स्कूल के टाइम पे इंजीनियरिंग ड्राइंग में क्या होता था, एक रफ लाइन ड्रॉ करते थे, उसके बाद उस पर एक ट्रेंड ड्रॉ करते थे। अगेन जो है मेरी प्रिडिक्शन यही है कि 1.02172 तक ये जाना चाहिए मार्केट। और अब जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे, अब मैं जाऊंगा एरो के साथ, मैंने एक ड्रॉ करके दिखा दिया आपको कि किस तरीके से आप टूल का यूज कर सकते हैं। और, अ, जो ट्रेंड लाइन है वो मैंने ड्रॉ कर दी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जैक्टली। तो यार मतलब माजरा क्या है आपको सिंपली समझा देता हूं। देखिए आपको ना जैसे ये रेंज मिल जाती है ना प्राइस रेंज, उसके बाद आपको प्रिडिक्ट करना रहता है कि किस तरीके से ये मार्केट अपवर्ड डायरेक्शन में और डाउनवर्ड डायरेक्शन में कौन से प्राइस को हिट करेगा। ऑलरेडी देखेंगे आप पीछे दो बार ये हिट कर चुका है 1.02079 को, तो इसीलिए तीसरी बार भी जैसे इसने हिट किया मुझे पता लग गया कि यहां पे ज्यादातर चांसेस अपवर्ड डायरेक्शन में जाने के हैं। ज्यादातर चांसेस, 100% गारंटी तो कुछ भी नहीं होती है, बट ज्यादातर चांसेस अगर हम Technical analysis के बेसिस पे जाएं तो। उसके बाद आपको क्या देखना होता है, अपवर्ड देखना होता है भैया कहां तक मार्केट जा सकता है। तो आप मैक्सिमम देखिए कहां तक गया है, मैक्सिमम ये गया है इस रेंज तक 1.02200 की रेंज तक। बट अगर अभी आप ओवरऑल ग्राफ को देखेंगे तो ये डाउनवर्ड ट्रेंड शो कर रहा है। इसका मतलब है कि इतना ऊपर शायद ना जाए, क्योंकि ये देखेंगे, ये जो आप देखेंगे ना ये इस तरीके से आ रहा है नीचे, इस तरीके से। आप थोड़ा सा गौर कीजिए, ये ऐसे ना तो ये, अ, पैरेलल है ना ही अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, ये नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है। मतलब जरूर ये थोड़ा बहुत ऐसे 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 करके नीचे आ रहा है, ठीक है। तो अब इसीलिए मैंने जो रेंज है वो सेलेक्ट की हुई है 1.02172 की प्राइस रेंज तक ये जाना चाहिए मेरे हिसाब से, और उसके बाद ये वापस डाउनवर्ड ट्रेंड पकड़ना चाहिए। कहां तक, वापस से ये जीरो तक डाउनवर्ड ट्रेंड पकड़ना चाहिए। तो देखते हैं कि क्या होता है। गाइस जैसा कि आपने देखा, जैसा हमने प्रिडिक्ट किया था वैसे ही मार्केट जा रहा है। हालांकि थोड़ा सा मैंने ज्यादा प्रिडिक्ट कर लिया, यानी कि इतना ऊपर तक अभी फिलहाल जा नहीं रहा है। हो सकता है यहां से रिवर्सल दे भी दे, मतलब चांसेस हैं रिवर्सल देने के यहां से, क्योंकि डाउनवर्ड ट्रेंड है तो हम कह सकते हैं कि शायद ऐसा देखने को मिले। बट फिर भी कैसी लगी ये वीडियो और आसान भाषा में आप तक नॉलेज पहुंची या नहीं पहुंची मुझे बताना है कमेंट करके, और बहुत सारा प्यार देना है लाइक करके, और बेल आइकन को प्रेस कर दो। अगर अभी तक आपने ऑल को ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, ज्वाइन हो जाओ जल्दी से। और टेलीग्राम पे फ्री में एक्सेस आप ले सकते हैं लाइफ टाइम सिग्नल्स का और भी बहुत सारी चीजें। अगर कोई भी चीज समझ में नहीं आती है कि आप कैसे, अगर आप बोलेंगे भैया मैं इसको मेरे फॉरेक्स प्लेटफॉर्म के साथ कर सकता हूं, मैं मेरे, अ, ओलिम्पियड के साथ कर सकता हूं, जी हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करूंगा यार ट्रेडिंग व्यू के साथ, क्योंकि यहां पे मेरे को ना थोड़ा ज्यादा टूल्स मिल जाते हैं, बड़ा इंटरफेस मिल जाता है और अच्छे से दिखती है सारी चीजें। तो यार ये रीजन है, ठीक है। एक चीज और मैं बताना भूल गया, यहाँ पे जो ग्राफ का जो टाइम है वो आपको 1 मिनट रखना है, यानी कैंडल का टाइम 1 मिनट रखना है, क्योंकि अगर आप ट्रेड करते हैं 2 मिनट की, 3 मिनट की, तो कैंडल को 1 मिनट की रखें। अगर आप 5 मिनट या उससे ज्यादा का टाइम के लिए ट्रेड करते हैं तो यहां पे 5 मिनट रखें। मतलब यार आप एक सिंपल सा फॉर्मूला याद कर लो, अगर ग्राफ में जो टाइमिंग है वो 1 मिनट है तो आप मल्टीप्लाई बाय 2 करो, 2 मिनट की ट्रेड लो।
अगर ग्राफ का टाइम पांच मिनट है तो मल्टीप्लाई बाय टू यानी दस मिनट की ट्रेड लो। ये, ये सिंपल से याद रख लो और इस तरीके से आप अच्छे से रिकॉग्नाइज कर सकते हो। मैं आपको प्रेफर करूंगा थोड़ा लंबे टाइम के लिए जाओ, एटलीस्ट दो तीन मिनट चार मिनट, एक मिनट की यहां पे मत लो ट्रेड, क्योंकि एक मिनट में कुछ भी हो सकता है। क्योंकि जब आप ट्रेंड को ड्रॉ करते हो ना तो आप थोड़ा सा ज्यादा सेफ और आगे, आ, जाने की सोचते हो, ये रीजन है। चलिए मुलाकात करेंगे और एक्साइटिंग वीडियोस के साथ। Stay tuned, keep watching and thank you so much for watching this video till the end.